हाँ भैया राम राम। हम इंसान भी थोड़े अजीब हैं। हम मोबाइल खरीदते हैं दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, एक लाख, लेकिन खरीदते ही सबसे पहले हम जाते हैं जेल रोड कि भैया ग्लास गार्ड डाल दो, बैक कवर डाल दो, ये डाल दो, वो डाल दो। क्यों? उस पर स्क्रैच नहीं आना चाहिए भैया। लेकिन जहां बात आती है हमारी जान की, हमारी खुद के चेहरे की, हमारी स्किन की, वहां हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हम ऐसे ही गाड़ियां चलाए जा रहे हैं बिना कोई हेलमेट, बिना कोई सेफ्टी गियर्स के। क्यों भैया? हमें जान की कीमत नहीं है। आज आप देखिए लाखों लोग एक्सीडेंट में अपनी जान गंवा रहे हैं। कोई रॉन्ग साइड जा रहा है, कोई ओवरस्पीडिंग में जा रहा है, कोई कहाँ जा रहा है, कोई कहाँ जा रहा है। भैया अपनी जान की कीमत लगाओ, सही कीमत पहचानो, क्योंकि आपके घर पे कोई आपका इंतज़ार कर रहा है। हेलमेट ज़रूर लगाएं, लेकिन आजकल हाँ वही हेलमेट लगाने से भैया बाल खराब हो जाते हैं लोगों के। भैया एक चीज़ ये समझो कि बाल से ज़्यादा कीमत आपकी जान की है, तो उसको कीमत को समझो। और घर पे जो आपके अपने चाहने वाले जो इंतज़ार कर रहे हैं ना भैया, उनके लिए हेलमेट ज़रूर लगाएं। और चार पहिया वाहन चालक भाई साहब, आप सभी से निवेदन है कि आप सीट बेल्ट ज़रूर लगाएं, क्योंकि वो आपकी सेफ्टी के लिए बनाया गया है, ना कि उस लिए कि आप कहीं सिग्नल से गुजरो, अरे पुलिस वाले खड़े हैं, अरे वहाँ पुलिस वाले खड़े, चलो सीट बेल्ट लगा लेता हूँ। नहीं, वो उस चीज़ के लिए नहीं दिया गया है, वो आपकी सेफ्टी के लिए दिया गया है। और भैया मेरे साथीगण जो बाइक चलाते हैं, शौकीन हैं, आप हेलमेट पहनो, कसम से चीज़ को मानो, आप और ज़्यादा अच्छे लगोगे जब आप हेलमेट पहन के निकलोगे। तो आप सभी से निवेदन है कि हेलमेट ज़रूर पहने। और करना कुछ नहीं है, हमें किसी को ज्ञान नहीं देना, मैं भी आपको कोई ज्ञान नहीं दे रहा हूँ कि आपको करना ही करना है, वो हमारी जान की सेफ्टी के लिए बनाए गए हैं। आप कुछ मत करिए, बस खुद सुधरिए। मैं खुद चाहता हूँ, मैं भी ट्रैफिक नियमों का पालन करता हूँ। आप कुछ मत करिए ज़्यादा, रेड लाइट है आप रुक जाइए, जब चालू होगा निकल जाइए, रॉन्ग साइड नहीं जाना है, जिस साइड से हमें जाना है उसी साइड से आप जाइए। आप देखिए खुद में बदलाव जब आप करेंगे तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और हम बहुत सारी चीज़ें सही कर पाएंगे। क्योंकि जैसे हम स्वच्छता में नंबर वन आए हैं, वैसे ही हमें ट्रैफिक में भी नंबर वन आना है। मानता हूँ बहुत सारी समस्या है, अभी मैं आपसे पूछूंगा आप मुझे हजारों समस्या बता देंगे, लेकिन हमारा सिर्फ एक लक्ष्य होना चाहिए कि हम इसको कैसे सुधार सकते हैं। क्योंकि एक बात आप ये समझिए, समस्या हर कोई गिनाने आ जाएगा, लेकिन साथ कौन दे रहा है सही चीजों को करने में, आप वहां फोकस कीजिए। तो आज से आप प्रण लीजिए कि भैया ज्यादा कोई बड़ा हमें कस्में नहीं खानी है, बस हमें छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखना है। घर से निकलते ही अगर आप बाइक से जा रहे हैं हेलमेट लगाइए, अगर आप कार से जा रहे हैं सीट बेल्ट लगाइए। इसके अलावा अगर रेड लाइट है तो आप बाकायदा रुकिए। दो मिनट में आपका जो जहाज चल रहा है या जो मेरा जहाज चल रहा है वो कहीं नहीं जाएगा। दो मिनट में कुछ नहीं होगा, आराम से दो मिनट घर से जल्दी निकलिए, सिग्नल पे रुकिए, अच्छे नागरिक बनिए और अपने इंदौर को ट्रैफिक सुधार में भी हमें नंबर वन लाना है। क्योंकि आज आप देखते हैं बहुत सारे एक्सीडेंट ऐसे होते हैं, कोई रॉन्ग साइड जा रहा है, किसी ने किसी को ठोक दिया। तो हमें दूसरों को नहीं देखना है दूसरा क्या कर रहा है, जिसको जो करना आप करने दीजिए, आप सिर्फ खुद पर ध्यान दीजिए।